नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आज के मेरे इस वीडियो में। दोस्तों आज का वीडियो बड़ा ज्यादा इंटरेस्टिंग धमाकेदार होने वाला है। वीडियो शुरू से लेकर आखिरी तक देखेगा। बहुत सारे कमेंट क्वेश्चंस आप लोगों के आते हैं कि सर रिन्यूएबल में कोई एक ऐसा स्टॉक बताइए जो हमें अच्छा खासा रिटर्न दे दे। तो ऑलरेडी दोस्तों मैं बहुत सारे स्टॉक आपको बता चुका हूं। इस रिन्यूएबल एनर्जी के लिए मैंने बहुत सारे स्टॉक आपको बता दिए हैं, बहुत सारे एनटीपीसी साहब, नालको, एक्साइड, बहुत सारे स्टॉक जो मैंने आपको दिलाए हैं और क्यों दिलाए हैं उसके कारण भी मैंने आपको बताए हैं। जैसे एक्साइड मैंने बैटरी के लिए दिला दिया है आपको, नालको मैंने क्यों दिलाया है वो भी आपको पिछली वीडियोस में पता चल जाएगा, जाके वो वीडियो देख लीजिए। एनटीपीसी का पूरा विस्तृत विवरण मैंने समझाया हुआ है। तो बहुत सारे स्टॉक रिन्यूएबल एनर्जी के लिए मैंने आपको दिला दिए हैं। आपको पता ही है दोस्तों कि इस समय मेरा जो पूरा फोकस है, यानी कि जो मेरे पास पैसा है वो निवेश मैं कहां कर रहा हूं और आपको किस तरह निवेश करवा रहा हूं। आपको पता ही है अगर मेरे पास सौ रुपए हैं तो जो साठ रुपए हैं वो साहब मेरे जा रहे हैं किसमें, बैंकिंग में, स्पेशली पीएसयू सरकारी बैंकों में। जी हां, ठीक समझे। और उसका यानी कि सौ रुपए का तीस रुपए, यानी कि सौ पर, सौ रुपए का थर्टी परसेंट मेरा जो जा रहा है वो जा रहा है साहब रिन्यूएबल एनर्जी में, और जो दस प्रतिशत बच रहा है वो टेक्नोलॉजी के स्टॉक में जा रहा है, टेक्नोलॉजी के उन स्टॉक में जा रहा है जो सस्ते हैं, जैसे सुराना वगैरह। बहुत सारे स्टॉक मैंने आपको दिलाए हैं। अपनी जो सौ रुपए की कैपिटल है उसको मैंने किस तरह विभाजित करा हुआ है वो चीज आपको मैं समय समय पर क्लास के माध्यम से बताता रहता हूं। जो चीज मैं देखता हूं बहुत जल्दी ग्रो करेगी, जिसमें ज्यादा पैसा बन सकता है, उसमें एक्सपोजर ज्यादा लगा देता हूं, यानी कि पैसा आप लोगों का वहां ज्यादा इन्वेस्टमेंट करवा देता हूं। जैसे पीएसयू बैंक, सरकारी बैंक, आज केनरा बैंक गिरा, बाय कर लिया, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं। ऑलरेडी मैं उसके रिजल्ट आप लोगों के साथ डिस्कस कर चुका हूं, रिजल्ट शानदार है। किस कारण गिरा वो भी मैंने आपको बता दिया है। कोटेक के रिजल्ट भी मैंने आज आपको पीडीएफ के माध्यम से सब कुछ भेज दिया है, रिजल्ट में कोई खराबी नहीं है। बाकी आप मेरे से WhatsApp कन्वर्सेशन में पूछ सकते हो। देखो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसी रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के बारे में, यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में जो इस समय क्रांति आने वाली है, भविष्य में एक जबरदस्त दोस्तों चेंजेस आने वाले हैं, परिवर्तन आने वाला है। रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर की मैं कर रहा हूं बात, उसी को ध्यान में रखते हुए एक ऐसा स्टॉक, ऑलरेडी ये स्टॉक मैं पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुका हूं। मैं बात कर रहा हूं GMDC की, गुजरात मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन की। जी हां दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं GMDC की। पिछली वीडियो में मैंने इसके फंडामेंटल एनालिसिस किए थे और ये कंपनी जो बॉक्साइट उत्पादन करती है उससे एल्युमिनियम बनता है, उसके सारे फायदे मैंने आपको बताए थे पिछली वीडियोस में।
आज इस वीडियो में दोस्तों हम इस कंपनी के दूसरे अवतार के बारे में बात करेंगे कि कंपनी साहब विंड और सोलर पावर में भी है। जी हां दोस्तों, कंपनी विंड और सोलर पावर में भी है। यह कंपनी भर लो भर इसकी साहब किस्मत बदलने वाली है, पलटने वाली है इस कंपनी की किस्मत। जी हां दोस्तों, कंपनी को दो तरफ से फायदा होने वाला है, डबल फायदा होने वाला है कंपनी को। देखिए, जो कंपनी आप जानते ही हैं कि कंपनी किस सेक्टर में है, नहीं जानते पिछली वीडियो जाके देख लीजिए, कंपनी क्या उत्पादन करती है वो सब आपको उसमें पता चल जाएगा। ये कंपनी बॉक्साइट उत्पादन करती है। बॉक्साइट, बॉक्साइट से क्या बनता है? एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम कहां यूज होता है, अगर मैं इस वीडियो में आपको बताना शुरू करूं तो डेढ़ दो घंटा भी कम पड़ जाए। जहाज तक में एल्यूमिनियम, बिजली के कारखाने, बिजली सब, इलेक्ट्रिसिटी, पता नहीं ये एल्यूमिनियम कहां कहां यूज नहीं होता है। ये एल्यूमिनियम जो बॉक्साइट से उत्पादित होता है, जो कंपनी बॉक्साइट उत्पादन करती है ना, कच्चा माल, एल्यूमिनियम का कच्चा माल, वो सब चीज बॉक्साइट ये GMDC उत्पादित करती है और इस बॉक्साइट से एल्यूमिनियम बनता है और एल्यूमिनियम कहां कहां यूज होता है वो आपको अच्छी तरह पता है। मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे सारी चीजें आपको लिए लगा दी हैं कि ये एल्यूमिनियम कहां से आता है, इस एल्यूमिनियम का कहां यूज होता है, वो सब आप जाके देख लीजिए, आपको विस्तृत चीज समझ में आ जाएगी, पूरी पिक्चर समझ में आ जाएगी। इस तरह मैंने डिजिटल नोट लगाए हैं अपने टेलीग्राम चैनल पे। GMDC के साथ मैंने सारी वेबसाइट, इस कंपनी की प्रोफाइल, सब कुछ मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे लगा दिया है। कुछ शब्द अगर आपको यहां समझ में ना आए, वीडियो आपको कोई थोड़ा सा चीजें समझ में ना आए तो टेलीग्राम चैनल पे चले जाइए। वैसे मेरी लैंग्वेज ऐसी होती है कि आपको इजीली समझ में आ जाएगा। मैं बता रहा था दोस्तों इस कंपनी के साहब एक चीज के बारे में कि कंपनी बॉक्साइट उत्पादन करती है, एल्यूमिनियम बनता है और एल्यूमिनियम कहां कहां यूज होता है मैंने बताया ना, अगर मैं यहां बताने लग जाऊं तो डेढ़ दो घंटा कम पड़ जाए। इस एल्यूमिनियम का साहब अब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में बैटरी के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा, यानी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में जो बैटरियां लगेंगी लिथियम का सब्स्टिट्यूट एल्यूमिनियम में देखा जा रहा है। मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था आईओसी ने इजराइल की कंपनी के साथ टाई अप किया है। आईओसी का वीडियो जाके देख लीजिए, आपको सारी चीजें पता चल जाएंगी। एल्यूमिनियम की बैटरी बनाई जाएंगी जो लिथियम से मोर इफेक्टिव होंगी और कम साफ महंगी होंगी, यानी कि लिथियम से होंगी सस्ती लेकिन पावरफुल लिथियम से ज्यादा होंगी। ऐसा ही रिसर्च चल रहा है, इसीलिए आईओसी ने इजराइल की कंपनी के साथ किया है टाई अप। कंपनी बनाती है बॉक्साइट और बॉक्साइट साफ बॉक्साइट से उत्पन्न होता है एल्यूमिनियम। बहुत बड़ा दोस्तों ये गेम चेंजर साबित होने वाला है बॉक्साइट GMDC कंपनी के लिए, बहुत बड़ा, बहुत बड़ा।
आप यकीन नहीं मानोगे कि कितना बड़ा साबित होने वाला है ये एल्यूमिनियम। अगर साहब जो उस प्रकार की घोषणाएं हो रही हैं, जिस प्रकार कंपनियां एक दूसरे के साथ टाई अप कर रही हैं, अगर उसके हिसाब से ग्रोथ स्टोरी के हिसाब से, फ्यूचर ग्रोथ स्टोरी के हिसाब से अगर मैं देखूं तो ये बॉक्साइट जिससे एल्यूमिनियम बनता है, ये साहब GMDC की किस्मत बदलने का, पलटने का दम रखता है। तो एक बेनिफिट दोस्तों इसका यह है कि एल्यूमिनियम जो कंपनी उत्पादन करती है, बॉक्साइट जो कंपनी उत्पादन करती है, वो एल्यूमिनियम के फायदे मैंने आपको बता दिए। रही बात कंपनी के fundamental financial track report record की, ऑलरेडी उस वीडियो में मैं डिस्कस कर चुका हूं ऑलरेडी। अभी रिसेंटली कल इसके रिजल्ट आए थे, शानदार कंपनी ने रिजल्ट पेश किए हैं साहब, घाटे से मुनाफे की ओर कंटिन्यूअसली कंपनी बढ़ रही है। 38 करोड़ का पिछली बार प्रॉफिट था, इस बार 40 करोड़ के आसपास कंपनी ने प्रॉफिट जनरेट किया है। सेल्स भी ठीक ठाक है, वो भी चीज आप टेलीग्राम पे जाके देख लीजिए, पीडीएफ के माध्यम से, डिजिटल नोट्स के माध्यम से आपके पास सब कुछ पहुंच चुका है। फाइनेंशियल ट्रैक रिकॉर्ड ठीक ठाक है। मैंने आपको बताया था ये कंपनी लॉस में क्यों आई थी, क्योंकि जब कुछ प्रोडक्शन हुआ ही नहीं था, जब खुदान ही नहीं हुआ, खदान करती है ना बॉक्साइट उत्पादन करती है, बॉक्साइट उत्पादन के लिए साहब खुदान होनी जरूरी है, लेबर चाहिए। अब लेबर ही साहब लॉकडाउन की वजह से जब खदानों में नहीं पहुंच पाई तो कंपनी क्या करेगी साहब, कुछ नहीं, कंपनी का तो कच्चा माल ही नहीं हो पाया जो आगे वो बेच सके। इस कारण दोस्तों खर्चे बढ़ गए, आमदनी कम हो गई, कंपनी लॉस में आ गई। ये कोरोना उसका एक मुख्य कारण था, स्पेशली लॉकडाउन, ये कारण था लॉकडाउन GMDC के साहब लॉस में आने का। लेकिन अब धीरे धीरे जैसे इकोनॉमी खुल रही है, लेबर साहब खदानों में जाने लगी है, तो अब साहब कंपनी के आप रिजल्ट में भी इसका असर देख ही रहे होंगे कि कंपनी धीरे धीरे साहब प्रॉफिट में आ रही है। तो कंपनी दोस्तों मैंने आपको बताया सबसे पहले बॉक्साइट उत्पादन करती है, बॉक्साइट से एल्युमिनियम साहब एक पहलू, एक बेनिफिट तो कंपनी का ये नजर आता है। दूसरा इसका फाइनेंशियल ट्रैक रिकॉर्ड धीरे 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 सही हो रहा है। अगर मान लिया कंपनी शानदार जानदार परफॉर्मेंस करती रहती तो क्या आपको ये 70-80 रुपए के आसपास मिल रही होती? मुझे आप बताइए। कंपनी का जब बुरा दौर शुरू होता है, कंपनी कोई बुरे दौर से गुजर रही होती है, अच्छी कंपनी बुरे दौर से गुजर रही होती है, तो वो एक बेस्ट विकल्प, बेस्ट समय होता है कंपनी को धीरे धीरे एक्युमुलेशन करने का, यानी कि उसके शेयर्स को धीरे धीरे अपने पोर्टफोलियो में लाने का एक बेहतरीन समय होता है जब कंपनी बुरे दौर से गुजर रही हो और उसके साथ भविष्य की संभावनाएं बहुत जबरदस्त हो। भविष्य को ध्यान में रखते हुए हमेशा आज निवेश करना चाहिए। मैंने कई बार आपको बताया हुआ है, और इसका भविष्य तो साफ निकल के सामने आ रहा है, एक एल्युमिनियम के रूप में, और दूसरा साहब आपको यकीन नहीं होगा, ये जो कंपनी का दूसरा अवतार है कि कंपनी विंड पावर और सोलर एनर्जी को भी प्रोड्यूस करती है। जी हां दोस्तों, GMDC विंड और सोलर पावर को भी प्रोड्यूस करती है। आप यकीन मानिए कि इसके जो छोटे-छोटे विंड की यूनिट है ना, बगल में देखिए साहब, मेरे ख्याल से पोरबंदर, रांची, और देखिए कोई जगह है मेरे ख्याल से देवभूमि, कच्छ, और साहब मेरे ख्याल से जामनगर, राजकोट, इन जगह इन जो GMDC के विंड पावर की यूनिट है ना, छोटी-छोटी यूनिट लगा रखी है इसने, उससे ये 200 मेगावाट पावर जनरेट करती है। और जिस प्रकार आज की जो सिचुएशन चल रही है ग्रीन एनर्जी को लेकर, रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर, अक्षय ऊर्जा को लेकर, उससे ये कंपनी साहब अच्छा परफॉर्मेंस करेगी, क्योंकि कंपनी ऑलरेडी इस क्षेत्र में है। कंपनी बिजली बना रही है विंड पावर से 200 मेगावाट। धीरे धीरे इसका ग्राफ जो है वो बढ़ता हुआ आपको नजर आएगा। बगल में जो ग्राफ लगा हुआ है ये विंड पावर में है, ठीक है, विंड पावर का इंफ्रास्ट्रक्चर ऑलरेडी इसके पास है। दूसरी चीज सुनिए, विंड पावर के साथ साथ दोस्तों ये कंपनी सोलर पावर भी बनाती है, यानी सोलर से पावर जनरेट करती है। जी हां दोस्तों, विंड और सोलर, इसी पे तो दुनिया चल रही है आजकल, इसी के तो साहब हा हुल्ला मच रहा है चारों तरफ, renewable renewable, green green, hydrogen, ये सब कुछ, और उसी में साहब उसी सेगमेंट में ये कंपनी काम कर रही है। विंड पावर भी बना रही है, सोलर पावर को भी जनरेट कर रही है। सोलर पावर इसने अपने लिए लगाया था, अपने जो जितने कारखाने हैं वहां की जो इलेक्ट्रिसिटी पावर को पूरा, पावर की जरूरतों को पूरा करने के लिए इसने सोलर प्लांट लगाए थे। वहां से धीरे धीरे प्रोडक्शन कम होता गया, सिर्फ 5 मेगावाट ही वहां से प्रोड्यूस कर रही है कंपनी, और वही जो बिजली वहां से प्रोड्यूस कर रही है वो अपने कारखानों में यूज कर रही है। लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी के पास दोस्तों ऑलरेडी है, विंड का भी और सोलर का भी। तो आप सोचिए कि कंपनी को दो तरफा से मुनाफा होने वाला है। कंपनी जो बॉक्साइट उत्पादन कर रही है उससे एल्युमिनियम बनेगा, एल्युमिनियम से इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की जो कार की बैटरियां हैं उसमें एल्युमिनियम की बैटरियां आएंगी, जिसका लिथियम सब्स्टिट्यूट, एल्युमिनियम जो है वो लिथियम का सब्स्टिट्यूट ढूंढा जा रहा है और होगा, क्योंकि इजराइल की कंपनी ऑलरेडी साहब जो एल्युमिनियम से बैटरी बना रही है, इसीलिए आईओसी ने इजराइल की कंपनी के साथ टाई अप किया है। तो एक बेनिफिट हो गया इसका एल्युमिनियम बॉक्साइट का उत्पादन करना। दूसरा साहब जो इसका नया अवतार है वो है विंड एनर्जी। विंड एनर्जी का ग्राफ जो है ना धीरे धीरे कंपनी का बढ़ रहा है।
तो GMDC पे फोकस करिए दोस्तों, इस कंपनी की किस्मत बहुत जल्दी बदलने वाली है। इस कंपनी के पास बॉक्साइट है, विंड पावर का इंफ्रास्ट्रक्चर है, सोलर पावर का इंफ्रास्ट्रक्चर है और जिस प्रकार कहानी की बात चल रही है, रिन्यूएबल एनर्जी, ग्रीन एनर्जी की बात चल रही है, उसको देखते हुए मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले कुछ समय में ये कंपनी धमाल मचाने के लिए तैयार है, क्योंकि कंपनी के पास वो सभी चीजें उपलब्ध हैं जो रिन्यूएबल इंफ्रास्ट्रक्चर को खड़ा करने में साहब जरूरी होती है। तो आगे दीजिए मुझे आज का ये वीडियो समाप्त करने की पूरी डिटेल, इसके रिजल्ट, GMDC के रिजल्ट, इसकी वेबसाइट मैंने अपने टेलीग्राम पे लगा दी है। आप टेलीग्राम चैनल को जाके देख लीजिए। इस कंपनी के कुछ स्टॉक एक्यूमुलेशन के द्वारा बाय करते रहिए, आपकी किस्मत इस कंपनी की किस्मत के साथ पलटते हुए देर नहीं लगेगी। और मुझे आज्ञा दीजिए, अब फाइनली ये वीडियो समाप्त करने की। मुलाकात होगी किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक कीजिए इंतजार। फाइनली नमस्कार।